स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
एक करके सारी बड़ी खबरें बताते हैं। सबसे पहले शुरुआत करेंगे इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच जो हेडिंगले में टेस्ट मैच चल रहा है उसके बारे में। कल दूसरे दिन का खेल खत्म हुआ और इंग्लैंड ने अभी तक अपनी पहली पारी में 423 रन बना लिए हैं, आठ विकेट खोकर और उनके पास 345 रन की भारी भरकम लीड हो गई है और उनके जो कप्तान हैं जो रूट, वो 121 रन बना के आउट हुए कल। अब इसके बाद बात करेंगे मोहम्मद Shami की, जो कल का दिन का खेल खत्म होने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए। उन्होंने मीडिया के तमाम सवालों के जवाब दिए। उनसे एक एक करके पूछा गया कि प्लेइंग इलेवन को लेकर आप क्या कहेंगे, आगे Team India की प्लानिंग को लेकर क्या कहेंगे। तो साजी आप बताइए कि उन्होंने क्या कुछ कहा।
दीपक, उन्होंने बहुत कुछ आ, कल कहा, ये भी कहा कि मोराल डाउन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी भी दो मैचेस बाकी हैं। उन्होंने पिच की आ, पिच को लेकर बात की कि पिच स्लो हो गई है, अगर वो पिच स्लो नहीं होती तो आज रिजल्ट थोड़ा अलग होता। प्लेइंग इलेवन को लेकर जब उनसे सवाल पूछा गया उस पर उन्होंने ज़्यादा बात नहीं की और कहा कि ये टीम मैनेजमेंट का डिसीजन होता है और जो भी प्लेइंग इलेवन उनको मिली गई है उनको बैकअप करने की ज़रूरत है और आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और आगे आने वाले सेकेंड इनिंग के बारे में उन्होंने बोला कि टीम को सेकेंड इनिंग पे फोकस करना है और एक लंबी पारी खेलनी है।
साथ ही उन्होंने कहा कि हम देखिए सीरीज में एक जीरो से आगे हैं, अभी इसके बाद भी दो मुकाबले बाकी हैं, तो अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। साथ ही जो रूट पर उनसे जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि देखिए सामने वाली टीम का खिलाड़ी रन बना रहा है, कप्तान रन बना रहा है, अच्छी बात है, लेकिन हमने भी पिछला मुकाबला जीता है और हम जीत की तरफ ही देख रहे हैं। अब इसके बाद बात जो रूट की ही कर लेते हैं। जो रूट ने कल 121 रन की पारी खेली और इसके साथ ही उन्होंने इंडिया के खिलाफ खेलते हुए टेस्ट मैच में एक अच्छा बड़ा रिकॉर्ड भी बनाया।
जी बिल्कुल, लगातार तीन सेंचुरीज हो चुके हैं इस सीरीज़ में जो रूट के लिए और एक नया कीर्तिमान उन्होंने बनाया है। सबसे कम इनिंग्स में उन्होंने आठ सेंचुरीज इंडिया के खिलाफ बना दी हैं और उन लोगों के साथ उस लिस्ट में शामिल हो गए हैं जैसे कि स्टीव स्मिथ हो गए, सर गैरी सोबर्स हो गए, विव रिचर्ड हो गए, इन सब के आठ शतक हैं इंडिया के खिलाफ, लेकिन जो रूट ने सबसे कम पारी तेईस पारी में ये कीर्तिमान हासिल किया है।
बिल्कुल तेईस पारी में आठ शतक जड़ दिए हैं जो रूट ने भारत के खिलाफ। अब इसके बाद बात कर लेते हैं Virat Kohli की कप्तानी में अनचाहे रिकॉर्ड की। Virat Kohli की कप्तानी में अगर बात करें तो अभी तक जो पहली पारी के आधार पर सबसे ज़्यादा लीड ली थी किसी विरोधी टीम ने तो वो इंग्लैंड ही थी, जिन्होंने 2018 लॉर्ड्स टेस्ट मैच में दो सौ नवासी रन की लीड हासिल की थी पहली पारी में। लेकिन इस बार अभी देखा जाए हेडिंगले टेस्ट मैच में तो अभी तक पहली पारी के आधार पर इंग्लैंड को 345 रन की लीड मिल चुकी मिल चुकी है और अब देखना होगा कि ये लीड कहां तक जाकर रुकेगी, क्योंकि अभी भी उनके सिर्फ आठ ही विकेट गिरे हैं, दो विकेट और बाकी हैं। अब इसके बाद बात कर लेते हैं आईपीएल की। देखिए आईपीएल को शुरुआत होने में तकरीबन एक महीने से भी कम का समय बचा है और सारी टीम अपनी जो रिप्लेसमेंट है उसको जाहिर कर रही है, बता रही है कि किस टीम में किन खिलाड़ियों का रिप्लेसमेंट लिया गया है और वो कौन से खिलाड़ी हैं। तो आपको बता दें कि किंग्स पंजाब में आदिल रशीद का चयन हुआ है और आदिल रशीद इंग्लैंड के स्पिनर हैं, अभी तक कोई आईपीएल नहीं खेले थे। इसके अलावा केकेआर की टीम में भी पैट कमिंस की जगह
टिम साउदी आ चुके हैं।
बिल्कुल, तो ये रिप्लेसमेंट आ रही है और सभी टीमें अपने आप को पूरी तरीके से मजबूत कर रही है। अब बात कर लेते हैं मुंबई की, जो ओमान में मुकाबले खेल रही है और पहले टी ट्वेंटी मैच में उन्हें ओमान के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में मुंबई ने जीत दर्ज की और मुंबई के लिए यशस्वी जायसवाल जीत के हीरो रहे, जिन्होंने उनसठ गेंदों में नाबाद पिछहत्तर रन की पारी खेली। तो देखिए कमाल की पारी थी यशस्वी की और आईपीएल में वो राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं, तो राजस्थान रॉयल्स भी उम्मीद कर रही होगी कि इसी तरीके का वो प्रदर्शन करे। अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को लेकर, जहां से एक बड़ी अपडेट आ रही है। क्रिकेट बज के हवाले से एक खबर सामने आई है कि जो उनके चेयरमैन हैं एहसान मनी, उन्होंने चेयरपन चेयरमैन पद छोड़ दिया है और इसके बाद एक मीटिंग भी हुई वहां के प्रधानमंत्री इमरान खान के घर पर।
जी बिल्कुल लंबी मीटिंग थी और एहसान मनी अब उन्होंने अपना पद छोड़ दिया और बिल्कुल अब बिल्कुल सेट हो चुका है कि रमीज़ राजा ही नेक्स्ट पीसीबी चेयरमैन होंगे। ये पहली बार नहीं है जो कि वो पीसीबी का हिस्सा है। दो हज़ार की शुरुआत में भी वो पीसीबी के पार्ट रह चुके हैं, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर थे और जब इंडिया और पाकिस्तान का 2004 का दौरा था तभी वो पीसीबी के सीईओ रह चुके हैं।
अब बात कर लेते हैं शिखर धवन की, जो वैष्णो देवी के यात्रा पर निकले हैं और उन्होंने एक फ़ोटो शेयर की जिसमें उन्होंने लिखा कि मुझे अपने बचपन के दिन याद आ गए जब मुझे पापा वैष्णो देवी घुमाने ले जाते थे। अब मैं पापा के साथ वैष्णो देवी गया हूं और रास्ते में मैगी खाई है, गन्ने का रस पिया है। उन्होंने फ़ोटोज़ भी शेयर की, तो वो अच्छा एंजॉय कर रहे हैं आईपीएल से पहले और माता का आशीर्वाद लेकर आईपीएल खेलने पहुंचेंगे। अब इसके बाद बात कर लेते हैं फाफ डु प्लेसिस को लेकर। फाफ डु प्लेसिस को लेकर क्या खबर है शाजिया, बताइए।
जी बिल्कुल, बहुत लंबे समय, तीन महीने के समय के बाद वो पिच पे वापस आएंगे। सीपीएल के दौरान आ, वो खेलेंगे सीपीएल के लिए और उनको हम सबने जितने भी हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं हम सबको बता दें कि पीसीएल के दौरान उनको कंकशन हुआ था और उसके वजह से उन्होंने द हंड्रेड के मैचेस भी नहीं खेले थे, लेकिन उन्होंने अपने आप को एक डिक्लेयर कर दिया कि वो फिट हैं सीपीएल के लिए, सेंट लूसिया के आ, की कप्तानी करेंगे वो।
बिल्कुल, देखिए फाफ डुप्लेसिस सीपीएल में खेलने को पूरी तरीके से तैयार है। आपको पता है कि कंकशन की वजह से वो पिछले दो जो उनके टूर्नामेंट्स हुए थे, लीग्स हुई थी, उसमें नहीं खेल पाए थे। पीएसएल बीच में उन्हें चोट लगी थी। अब इसके बाद बात कर लेते हैं सीपीएल की। देखिए सीपीएल की कल से शुरुआत हो चुकी है और जो पहला मुकाबला हुआ वो काफ़ी शानदार हुआ। आपको बता दें कि पहला मुकाबला हुआ Guyana versus Trinbago Knight Riders के बीच में और गयाना ने वहां पे नौ रन से जीत दर्ज कर ली और गयाना ने पहले बैटिंग करते हुए 142 रन बनाए सात विकेट के नुकसान पर। उसके जवाब में जो ट्रिनबागो की टीम थी 20 ओवर में 133 रन ही बना सकी और उनके लिए जो मैन ऑफ द मैच रहे वो ओडियन स्मिथ रहे, जिन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया और एक अच्छी पारी भी खेली शुरुआत में और साथ ही जब गेंदबाजी करने आए तो दो शानदार विकेट भी झटके। तो दोस्तों ये सीपीएल से अपडेट थी और सीपीएल को लेकर आपको पता है कि इनके मुकाबले लगातार चल रहे हैं और एक एक अपडेट आपको सीपीएल से जुड़े हुई स्पोर्ट्स तक पर जरूर मिलेगी। और साथ ही आप Howzat ऐप को डाउनलोड करेंगे, अपनी टीम बनाएंगे तो सीपीएल में आप ढेर सारे प्राइजेस भी जीत सकते हैं।
जी बिल्कुल, आप Howzat में जाइए, अपनी टीम बनाइए और खूब सारे ढेर सारे प्राइजेस जीतिए और युवराज की टीम को हराने का मौका भी पाइए।
बिल्कुल देखिए, और तमाम ऑफर्स हैं और ये ऑफर सारे Howzat पे ही हैं। और इससे पहले आपको पता भी है कि और भी नए ऑफर्स आते हैं, जैसा आपने देखा था कुछ समय पहले कि T twenty super league sale आई थी, तो वैसे भी ऑफर्स आते रहते हैं Howzat पे। तो जल्दी से ऐप को डाउनलोड कीजिए और जल्दी से आप ऐप डाउनलोड करके अपनी टीम बना लीजिए, क्योंकि मौका मत छोड़िए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लीजिए, साथ ही स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और नोटिफिकेशन की जो घंटी है वो ज़रूर बजाइए, क्योंकि उससे ही सारी अपडेट आपको सबसे पहले मिलती है।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।